Hello students, welcome to your next video lecture. As we are studying our first chapter, Tracing Changes over Thousand Years. तो स्टूडेंट्स, अभी तक हमने डिस्कस किया हिस्टोरियंस एंड their sources, ठीक है, न्यू एंड ओल्ड टर्मिनोलॉजीज। तो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करेंगे मैन्युस्क्रिप्ट्स और स्क्राइब्स के बारे में, जो लास्ट वीडियो में आपको मैंने बोला था कि नेक्स्ट मैं आपको मैन्युस्क्रिप्ट्स के बारे में पढ़ाऊंगी, स्क्राइब्स के बारे में पढ़ाऊंगी कि वो क्या होती हैं। तो स्टूडेंट्स, what are manuscripts? क्या होती हैं manuscripts? Hand written books usually collected by wealthy people, rulers, monasteries and temples. ठीक है, हैंड रिटन बुक्स होती थी जो कलेक्ट कौन करता था? सिर्फ wealthy people, rulers, monasteries और टेम्पल्स कलेक्ट करते थे, और किसी को भी इजाजत नहीं थी वो लिखने की और ना ही वो कलेक्ट करने की। ठीक है, हैंड रिटन मतलब हाथों से लिखे हुई, ठीक है, हाथ से लिखी जाती थी। और they were kept in libraries and archives. ठीक है, लाइब्रेरीज में और आर्काइव्स में उनको रखा जाता था। लाइब्रेरीज, आर्काइव्स, लाइब्रेरीज तो आपको पता है, ठीक है, जहाँ पे बुक्स रखी जाती हैं, बहुत सारी बुक्स मिलती हैं आपको। अब आर्काइव्स वही होते थे जहां पर इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हिस्ट्री के जो हैं बहुत पुराने, वो सब वहां पे अच्छे से संभाल के रखे जाते थे। ठीक है, manuscripts were written by scribes. अब मैन्युस्क्रिप्ट जो हैं कौन लिखते थे? स्क्राइब्स लिखते थे। मतलब कि जो मैन्युस्क्रिप्ट लिखता था उसी को क्या बोलते थे? स्क्राइब्स बोलते थे। ठीक है, excellent copy writers who copied manuscript by hands. ठीक है, उनको ही बोला जाता था मान स्क्राइब्स। Who are scribes? अब स्क्राइब्स क्या होते हैं? Manuscript were written by scribes, ठीक है, लेकिन स्क्राइब्स क्या होते हैं? मतलब excellent copy writers who copied manuscripts by hand. मतलब कि अब जैसे किसी एक ने जो है मैन्युस्क्रिप्ट लिख दिया, ठीक है, हैंड रिटन मैन्युस्क्रिप्ट उसने लिख दिया, ठीक है, अब स्क्राइब्स का वही काम होता था कि वो दोबारा से उसको क्या कर लेते थे, कॉपी कर लेते थे। ठीक है, कि अब जो है अभी तो मैंने आपको बताया, एग्जाम्पल दिया था पहले भी कि फोटोस्टेट से आप जो है बहुत सारी कॉपीज अपने पास रख सकते हैं, आपको लिखने की जरूरत नहीं पड़ती है। लेकिन उस टाइम पे ऐसा नहीं होता था, प्रिंटिंग प्रेस नहीं थी, तो जो है हम कॉपी जो है वो सिर्फ जो है स्क्राइब्स जो थे वो कॉपी करके उस मैन्युस्क्रिप्ट को दोबारा रख लेते थे। मतलब कि अगर किसी ने पहले का वो लिखा हुआ बहुत पुराना हो चुका है, बुक्स फट गई है, आधी आधा पढ़ा नहीं जा रहा है, ठीक है, तो अब क्या होता था, स्क्राइब्स जो थे दोबारा से उस उनको दोबारा कॉपी करते थे, कॉपी करने की कोशिश करते थे और कॉपी करके वो नया एक अपने पास एक रिकॉर्ड रख लेते थे। ठीक है, As scribes copied manuscript, they also introduced small changes. अब क्या होता है, देखो जैसे कि मैंने आपको बताया कि अब स्क्राइब्स जो हैं वो पुराने मैनुस्क्रिप्ट को क्या करते थे, कॉपी करते थे। तो अब कॉपी करते करते स्टूडेंट्स क्या होता है, देखो जैसे एग्जांपल ले लो, आप ही ले लो, एक दिन आप छुट्टी पे हो, ठीक है, आप स्कूल नहीं गए हो, तो अपने फ्रेंड से आप नोटबुक मांगोगे कि भाई आज क्या काम करवाया था, दे दे मुझे, ठीक है, तो आप वो उतारोगे। तो कभी उतारते उतारते क्या होता है, आपको समझ नहीं आते कुछ वर्ड्स, ठीक है, तो आप क्या करते हो, वैसे ही सेम जैसे उसने लिखा है वैसे लिख दिया आपने, पर आपको समझ नहीं आया, ऐसे डिजाइन बना लिया आपने, ठीक है, तो उसमें क्या हो गया, आपकी चेंज आ गई, ठीक है, उसने जो लिखा था वो शायद उसको समझ में आ रहा था लेकिन आपको समझ नहीं आया, तो आपने वो डिजाइन बना दिया। तो इसका मतलब ये है कि आपने उसमें चेंज ला दिया। वैसे ही स्क्राइब्स होते थे। अब जरूरी नहीं है कि हर एक की लैंग्वेज हर एक समझ, समझ सके, ठीक है, हर एक की राइटिंग जो है सब, सबको समझ आए, ठीक है। वैसे ही उन्होंने क्या किया, वो स्क्राइब जो थे जब पुराना उतारते थे, उतारते टाइम कुछ गलतियां कर लेते थे, ठीक है, तो उससे क्या हो जाता था, वो चेंज हो जाता था बिल्कुल, ठीक है। The small changes grew subsequently on further copying. अब क्या होता है, अब जैसे कि आपने अपने फ्रेंड से काम उतारा तो आपने स्मॉल चेंज कर दिया, ठीक है, लेकिन अब नेक्स्ट किसी और को वो नोटबुक दोगे उतारने के लिए तो वो भी उसमें शायद उसको भी आपकी कुछ हैंड राइटिंग समझ ना आए, ठीक है, तो वो क्या करेगा, उसमें भी फर्दर आगे चेंज थोड़ी सी और चेंज ला देगा, तो वह, वैसे ही इंफॉर्मेशन क्या हो जाती है, चेंज होगी, टर्म्स चेंज होंगी, जो टर्म्स आपने यूज की होंगी वो वो नहीं करेगा, जो उसने रखी होंगी वो नेक्स्ट अगर किसी और बच्चे को दिया तो वो भी वो कॉपी करने में प्रॉब्लम उसको होगी और वो वहां पे काफी ज्यादा चेंज ला देगा। तो some text become subsequently different from one another, ठीक है, उसी वे में वो टेक्स्ट जो थे क्या हो जाते थे, डिफरेंट हो जाते थे एक दूसरे से, ठीक है। तो कॉपी करने से यही आपको समझ में आया कि जब स्क्राइब्स जो थे वो जब अलग-अलग बात लिखते थे तो क्या हो जाता था, उसका जो है स्लाइटली चेंजेस की वजह से वन एंड अनदर, जब बार-बार कोई स्क्राइब्स जो है कॉपी, कोई स्क्राइब्स जो है कॉपी कर रहा है पुरानी मैन्युस्क्रिप्ट को, तो उससे क्या हो जाता था, जो चेंजेस हैं वो बहुत ज्यादा और होने लगी। स्लाइट चेंज होने से तो फर्क नहीं पड़ा, लेकिन और ज्यादा उसमें डिफरेंट डिफरेंट चेंजेस लाने की वजह से उसमें बहुत ज्यादा फर्क पड़ जाता था। तो उससे क्या हो जाता था, जो है मीनिंग बिल्कुल ही बदल जाता था, उनमें जो इन्फॉर्मेशन पहले थी वो शायद बाद में नहीं रही, वो आते आते और ज्यादा चेंज हो जाती थी, ठीक है। अब क्या होता था, authors, authors revised their chronicles at different time. अब ऑथर्स जो होते थे, जो लिखने वाले, वो अपना इतिहास जो है टाइम टू टाइम जो है रिवाइज करते रहते थे। मतलब कि हैंड रिटन लिखेंगे, चेंज करेंगे तो जो इन्फॉर्मेशन पुरानी होगी वो थोड़ी चेंज हो जाएगी, तो उससे क्या हो जाता था, कंफ्यूजन हो जाती थी, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल दी है कि फोर्टीन सेंचुरी में जियाउद्दीन बिरानी, ये है जियाउद्दीन बिरानी, ठीक है, तो जियाउद्दीन बरानी ने wrote his first chronicle in 1356, ठीक है, उसने जो है 1356 में अपना फर्स्ट क्रॉनिकल लिखा। Another version was written 2 years later. अब दोबारा से 2 साल बाद उसने जब लिखा, both were different from each other, but historians did not know about the existence of the first version until the 1960s, ठीक है। अब दोनों में डिफरेंस था, क्रॉनिकल्स में डिफरेंस था, लेकिन अब हिस्टोरियंस तो नहीं जानते हैं ना कि जो जिन्होंने हिस्ट्री लिखनी है उनको तो नहीं पता कि, अम, पहले भी क्रॉनिकल लिखा गया होगा, ठीक है, 1356 में भी लिखा गया होगा, ठीक है, उस सेंचुरी में भी लिखा गया होगा, जब तक जो है 1960s तक वो नहीं पहुँचे, ठीक है, वो उन्होंने 2 साल बाद वाला जो है वर्जन पढ़ा, पुराना वर्जन उन्होंने नहीं पढ़ा। तो ऐसा क्यों होता था? Because of the changed handwriting. अब जि-, अब देखो दोनों ही उसने लिखे, लेकिन हैंडराइटिंग चेंज होगी। जैसे कि देखो आप मेरी बात समझो, जैसे आप फोर्थ क्लास में हो, ठीक है, तो, अम, आपने अगर फोर्थ, अ, सॉरी आप सेवन्थ क्लास में हो ले लो, ठीक है, तो अगर फोर्थ क्लास की अगर नोटबुक आपने संभाल कर रखी होगी तो आप आज देखोगे कि आपका सेवन्थ क्लास का हैंडराइटिंग और फोर्थ क्लास का हैंडराइटिंग में बहुत ज्यादा क्या है डिफरेंस है। आपको खुद लगेगा कि आप जब मेच्योर हो रहे हो, आपकी, आप बहुत कुछ सीख रहे हो, तो आपकी हैंडराइटिंग भी क्या होगी, चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो आपकी हैंडराइटिंग में आपको खुद ही समझ नहीं आएगा कि ये मैंने ही लिखा था, मैं फोर्थ में ऐसा लिखता था, ठीक है, आप ऐसा रिएक्ट करोगे। वैसे ही जब 2 साल बाद उसने जो जियाउद्दीन, अ, जियाउद्दीन वीरानी ने लिखा, उसकी हैंडराइटिंग में और पिछली हैंडराइटिंग में बहुत ज्यादा चेंज था। तो अब हिस्टोरियंस को तो ये पता नहीं था कि भाई ये दोनों चीजें उसने लिखी हैं, ठीक है, तो किसकी वजह से होता था वो, because of the change handwriting. Handwriting की चेंज होने की वजह से इस तरह के डिफरेंसेस जो है देखने को मिलते थे। सो नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट हम पढ़ेंगे new social and political groups. तो नए नए सोशल और पॉलिटिकल ग्रुप्स जो हैं इमर्ज हुए 700 से लेकर 1750 तक, ठीक है, वो सब जो हैं हम पढ़ेंगे कि क्या-क्या चेंजेस जो हैं आए। History of the years between 700 and 750, 1750 had observed variety of social and political development. बहुत सारी सोशल डेवलपमेंट भी हुई और पॉलिटिकल डेवलपमेंट भी हुई। एग्जाम्पल ले लीजिए, Persian wheel in irrigation, spinning wheel in weaving and firearms in combat. तो बहुत सारी चेंजेस आए, ठीक है, जैसे कि पर्शियन व्हील, उम, जो है उस टाइम इंट्रोड्यूस हुआ, जो किसके लिए यूज होता था, इरिगेशन के लिए, ठीक है, फील्ड्स को इरिगेट करने के लिए पर्शियन व्हील का यूज किया जाता था। अब स्पिनिंग व्हील जो है वो वीविंग के लिए यूज हुआ, ठीक है, बुनने के लिए, ठीक है, कुछ भी कपड़ा बनाने के लिए स्पिनिंग व्हील का इस्तेमाल होता था उन दिनों। उसके बाद क्या आया हमारा, फायर कॉम्बैट भी आया, ठीक है। अब देखिए कि पर्शियन व्हील की जब इंट्रोडक्शन हुई उस टाइम पे, ये बहुत बड़ी अचीवमेंट थी। पहले क्या होता था, पहले लोग कैसे क-, इरिगेट करते थे फील्ड्स को, पानी खुद जो है एक एक पेड़ के पास जाकर पानी देते थे उसको, और जो है इंडिविजुअली एक एक पेड़ को पानी देना है, फिर कुएँ से निकालना है, भरना है पानी, और फिर वो खेतों में पानी डालना है, ठीक है, इस तरह से होता था। तो अब अब सोचो उस टाइम पे जब पर्शियन व्हील की डिस्कवरी हुई, जब लोगों को पता चला कि पर्शियन व्हील है जिसको इरिगेशन में हम यूज कर सकते हैं, उसको घुमाएँगे तो पानी जो है मोटर, जैसे आजकल मोटर के थ्रू आपका पानी जो है टंकी में ऊपर भर जाता है, वैसे ही पर्शियन व्हील जो है वाटर को ग्राउंड से या किसी वाटर रिसोर्स से खींच लेता था, उसको जब घुमाते थे तो और वो पूरे फील्ड में हम दे सकते थे, ठीक है। इस तरह का पर्शियन व्हील का काम था। अब लोगों का आसान हो गया ये तरीका, तो लोगों को तो बहुत अच्छा लगा, ठीक है, उस टाइम की ये बहुत बड़ी इन्वेंशन हुई। उसके बाद जब आप पहले लोग जो हैं, आपने पढ़ा होगा आपकी एंशिएंट हिस्ट्री में कि लोग आदि मानव जो हैं सिर्फ पत्तों के कपड़े पहनते थे या खाल के कपड़े पहनते थे, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ, बहुत ज्यादा जो है कितनी बड़ी टेक्नोलॉजी आ गई, स्पिनिंग व्हील मिल गया उनको, जिससे वो क्या कर सकते थे, धागा पूरा कत कर, धागे को जोड़कर एक बड़ा सा कपड़ा बना सकते थे, ठीक है, जिसको वो पहन सकते थे, ठीक है। तो यहाँ पर भी बहुत चेंजेस आई। अब देखो अगर आज के टाइम पे अगर हम इन चीजों की बात करें तो हम सब नॉर्मल वे में इसको लेंगे कि क्या है भाई, व्हील ही तो था, ठीक है, था स्पिनिंग व्हील था, ठीक है, सुना है हमने, ठीक है, लेकिन उस टाइम उन लोगों के लिए वो बहुत ज्यादा चेंज थी। जैसे कि आप एग्जाम्पल ले लो, अभी आप अगर साइकिल चलाना सीखते हो तो आपके लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि आपने साइकिल चलाना सीखा। लेकिन जब आप बड़े हो जाओगे, कार चलाओगे, ठीक है, मोटर बाइक चलाओगे, तो आपकी जब आप तब ये बात करोगे कि साइकिल चलाता था उस टाइम पे मैं, तो आप ये सोचोगे ठीक है नॉर्मल है, साइकिल चलाते हैं तो सब चलाते हैं, ठीक है, लेकिन तब आज आपके लिए वो बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि आपने एक साइकिल चलाना सीखा है। तो वही बात यहाँ पर है कि पर्शियन व्हील, स्पिनिंग व्हील, ये सब जब आए उस टाइम पे ये चीजें बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रखती थी हिस्टोरियंस के लिए, उन लोगों के लिए जो उस टाइम पे थे। देखो पहले क्या होता था, नेक्स्ट एग्जाम्पल आपकी फायर कॉम्बैट। पहले जो है तलवारों से जो है युद्ध लड़े जाते थे, तलवारों से जो है आपके युद्ध लड़े जाते थे, तीर कमान से युद्ध लड़े जाते थे, आपने देखा होगा आपकी रामायण में भी बताया, ठीक है, तीर कमान का यूज किया गया है, ठीक है, युद्ध में बस उन्हीं का यूज किया जाता है। लेकिन धीरे धीरे जब और ज्यादा डेवलपमेंट होने लगी तो फायर कॉम्बैट का यूज हुआ, मतलब ये गोलियाँ आई, गन पाउडर, इसका इस्तेमाल होने लगा कि भाई ये भी कुछ होता है, ठीक है, इससे हम जो है, ये भी टेक्निक थी उस टाइम की कि जब ये आई तो हम इसको जो, जो है वार्स के लिए यूज करने लगे, इससे भी ये भी हमारी न्यू टेक्नोलॉजी में आती है, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, ये सब तो हुआ, उसके बाद arrival of new foods and beverages. अब लोगों को नए खाने के बारे में पता चला, पीने की चीज़ों के बारे में पता चला कि खाना जैसे कि पोटैटो वो हैं, उगा सकते हैं, खा सकते हैं। एग्रीकल्चर जब इंट्रोड्यूस हुआ तो उनको पता चला कॉर्न, पोटैटोज, ये बहुत सारी क्रॉप्स, चिलीज, मिर्ची हैं, ये सब भी खा सकते हैं भाई। ये जो है क्या है, न्यू जब एग्रीकल्चर आया तो ये सब भी आया, ठीक है। टी, कॉफी, अब टी और कॉफी क्या आएँगे, बेवरेजेस, बेवरेजेस मतलब जो भी हम पीते हैं, ठीक है। तो ये सब का जो है निर्माण हुआ, डिस्कवरीज हुई, ठीक है। Along with all this new ideas also came in subcontinent. ये सब के लिए साथ साथ इन सब फूड का, बेवरेजेस का, ये सब का जो है आइडिया भी जो है इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आया। इन लोगों को जान पहचान हुई इन सब चीजों से, ठीक है। अब ये सब जो था, ये जब इतना कुछ आया, फायर कॉम्बैट्स आए, आपकी ये, ये जो है पर्शियन व्हील आई, स्पिनिंग व्हील आई, ठीक है, इस सबसे क्या हुआ, मूवमेंट स्टार्ट हो गई, ठीक है। This was the period of great mobility. Mobility मतलब मूवमेंट, ठीक, एक जगह से दूसरी जगह पे जाना। तो अब मूव क्यों करते थे लोग, आप क्यों मूव करते हो? कभी जो है आपके घर पे कोई बड़ी दीदी होगी, बड़े भैया होंगे, तो वो क्या करेंगे, आपको एक दिन आ, आएँगे, बोलेंगे कि मेरे को ना बहुत दिल्ली में मेरी बहुत अच्छी जॉब लग गई मुझे, तो अब मुझे वहाँ पर जाना पड़ेगा। तो मतलब उनको एक अपॉर्चुनिटी मिली कि वो वहाँ पर जाएँ, तो वो अपने, वो अपने घर से मूव हो गए दिल्ली में, ठीक है। वैसे ही मूवमेंट ऑफ पीपल क्यों होता था, इन सर्च ऑफ अपॉर्चुनिटीज, मतलब कि नए नए अपॉर्चुनिटीज को ढूँढने के लिए लोग जो हैं एक जगह से दूसरी जगह पर जाते थे, ठीक है। One group of people who became important in this period were Rajput. और इस पीरियड में, मिडेवल एज में, मिडेवल पीरियड में जो है एक ग्रुप जो है लोगों का बहुत ही ज्यादा इंट्रोड्यूस हुआ उस टाइम पे, मशहूर हुआ, जो थे राजपूत, ठीक है। अब राजपूत क्या होते थे उस टाइम को क्या माना जाता था, सन ऑफ रूलर, मतलब राजपुत्र, ठीक है। सन ऑफ रूलर, जो रूलर है उसके जो बेटा है उसको हम क्या बोलते थे, वो राजपूत है, मतलब सन ऑफ रूलर, राजपुत्र है वो, ठीक है। The term included rulers, soldiers. अब जो है, अब ये राजपूत सिर्फ उनको नहीं बोला गया जो राज, राजा के पुत्र थे। आगे ये टर्म किसको इंक्लूड करती थी अपने बीच में, रूलर्स, जो सब हर जगह के रूलर थे, बड़े बड़े राजा थे, और सोल्जर्स, सोल्जर्स मतलब जो क्या करते थे युद्ध में वीरों का, वीरों के जैसे काम करते थे, जैसे क्षत्रियास, ठीक है, उनको भी रूलर राजपूत बोला जाता था। कमांडर्स मतलब कि जो, जो हाँ एक ब्रेवरी का काम करते थे उन दिनों, आर्मीज हो गई, सोल्जर्स हो गए, ठीक है, रूलर्स हो गए, जो ब्रेवरी के लिए माने जाते थे उन दिनों, उन सबको वो क्या बोलते थे, राजपूत बोलते थे। मतलब कि वो क्या है, ब्रेव हैं, इसलिए उनको राजपूत का नाम दे दिया गया। A chivalric code of conduct, ठीक है, जो बहुत ही ज्यादा क्या है, बहुत ही ज्यादा ब्रेव हैं, उनके लिए ये वर्ड्स का यूज किया जाता था।
Qualities such as extreme valor and sense of loyalty were attributed to Rajput by the जो बहुत ही ज्यादा साहस का काम करते थे, जो ईमानदारी से काम करते थे, उन लोगों को, वो सबको इंक्लूड किसमें कर देते थे? राजपूत में, ठीक है। लोग बोलते थे, बोलने वाले कवि या फिर जो जगह जगह जाकर गाने गाते थे, उनकी वीर गाथाओं के बारे में गाना गा के सुनाते थे, नाचते थे, जगह जगह पर उनके जो है बारे में बोलते थे, वो सब जो है किसको राजपूत बोलते थे? जो एक हिम्मत का काम करते थे, जिनमें ब्रेवरी थी, जिनमें लॉयल्टी थी, जो हाँ वो जो युद्ध में जो हाँ लड़ते थे, वीर थे, उनके लिए क्या यूज होता था? राजपूत वर्ड यूज होता था, ठीक है। Similarly other social group such as Marathas और बहुत सारे और भी बहुत सोशल ग्रुप्स की जो है बात हुई उस टाइम, बहुत ज्यादा सोशल ग्रुप्स इमर्ज हुए, जैसे कि मराठा, सिख्स, जाट्स, अहोम्स, काशतास, ठीक है, ये सब भी इमर्ज हुए पॉलिटिकल ग्रुप में। Important groups during this period, ये सब ग्रुप्स भी राजपूत के साथ साथ ये वाले ग्रुप्स भी बहुत ज्यादा। सो स्टूडेंट्स, ये था आपका आज का topic new social and political groups के बारे में, ठीक है। और इसके साथ साथ ही हमने मैन्युस्क्रिप्ट्स और स्क्राइब्स के बारे में भी पढ़ा। तो यहाँ, यहाँ तक आपकी वीडियो कंप्लीट होती है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम नेक्स्ट मेन टॉपिक को डिस्कस करेंगे, जो है आपका रीजन एंड एम्पायर, ठीक है। Thank you students.